नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपसे एक सवाल पूछने वाला हूँ। बहुत इंपॉर्टेंट question है। ये प्रश्न है, which protected area of India has six national and international designation. देखिए, ये question जो है सभी उन कैंडिडेट्स के लिए या स्टूडेंट्स के लिए तो इम्पोर्टेंट है ही जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम में अपीयर हो रहे हैं, चाहे वो सिविल सर्विसेज का प्रीलिम हो, सिविल सर्विसेज का मेन एग्ज़ाम हो, या इंडियन फॉरेस्ट सर्विस हो, main exam Indian forest service उसका इंटरव्यू हो, या फिर state civil services, state forest services, जितने कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हैं सबके पॉइंट ऑफ व्यू से ये question बहुत इंपॉर्टेंट है, जो कि एक स्टूडेंट को तो जानना ही चाहिए। उसके अलावा जो एनवायरनमेंट में रुचि रखते हैं, फॉरेस्ट्री, वाइल्ड लाइफ, बायोडाइवर्सिटी में जिनका इंटरेस्ट है, उनको भी ये प्रश्न, उन्हें भी इसका उत्तर आना चाहिए। तो आप सोच के रखिए, तब तक मैं आगे चलता हूँ। तो आप इसको गैस कीजिए कि which protected area of India has maximum international and national designations. तो तब तक मैं प्रोटेक्टेड एरिया पे आता हूँ, इतने आप सोच करके रखिए इसका प्रश्न। देखिए, इंडिया में प्रोटेक्टेड एरिया नेटवर्क काफ़ी बड़ा है। प्रोटेक्टेड एरिया नेटवर्क में as you know national park, wild life sanctuaries, conservation reserve and community reserve are included. और ये प्रोटेक्टेड एरिया जो हैं, national park, wild life sanctuary इत्यादि, ये गठित किए जाते हैं as per provisions contained in wild life protection act 1972। उसमें सारा प्रोसीजर मेंशन है कि किस तरह से इनकी, इनकी, इनको, इनका गठन किया जाना है। तो प्रोटेक्टेड एरिया को सबसे पहले तो अपन डिफाइन करते हैं। आईयूसीएन क्या कहता है? International Union for Conservation of Nature कहता है कि protected area is a clearly defined geographical space, यानी कि इसकी well defined, well demarcated boundary होनी चाहिए। Then recognised, it should be recognised by state government और central government. Then dedicated and managed through a legal और अदर इफेक्टिव मीन्स, इसको वेल मैनेज्ड होना चाहिए, चाहे ये लीगल फ्रेमवर्क के तहत तो उसको मैनेज किया जाए या कम्युनिटीज़ के थ्रू, अदर इफेक्टिव मीन्स में कम्युनिटी पार्टिसिपेशन के थ्रू उसको मैनेज किया जाए। और ऑब्जेक्टिव क्या होंगे? Long term conservation of nature, nature means biodiversity, biodiversity conservation इसका लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव रहेगा। विद अगर कंजर्वेशन ऑफ नेचर हो गया, तो उसके साथ किसका क्या मिलेगा, associated ecosystem services and cultural values. Cultural values जो वहाँ आसपास रहने वाले लोग हैं उनके लिए उसकी कल्चरल वैल्यू है, may be religious value, educational value, scientific value, ये सब तरह की वैल्यूज कल्चरल वैल्यूज में आ जाती हैं। तो ये हो गया Protected Area की डेफिनेशन। और जहाँ तक इंडिया की बात है, 106 national parks are there, 573 wildlife sanctuaries are there, 115 conservation reserves are there और 220 कम्युनिटी रिजर्व्स आर देयर। अब जो ये 220 कम्युनिटी, कम्युनिटी रिजर्व्स है, आपको ये भी जानकारी होनी चाहिए कि maximum community reserves are located in which state. Nagaland is number 1, आधे से ज़्यादा 220 में से आधे से ज़्यादा नागालैंड में ही है। और उसके बाद नंबर आता है मेघालय का। तो मेघालय और नागालैंड मिला करके 80% constitute, uh, all these community reserve. इसी तरह कंजर्वेशन रिजर्व मैक्सिमम आपके जे एंड के में है आउट ऑफ 115। उसके बाद राजस्थान स्टेट का नंबर आता है। और national park wildlife sanctuary they are, uh, well spread over all over the country, चाहे नॉर्थ ईस्ट हो, साउथ इंडिया हो, नॉर्थ इंडिया हो, वेस्ट इंडिया हो, ये हर, हर जगह आपको मिल जाएँगे। और total area covered by all these, uh, protected areas is approximately 5.3% of geographical area of India. तो ये मैंने आपको बता दिया about protected areas of India. और अब आइए मेरे मेन question पे। मैं उम्मीद करता हूँ कि मैक्सिमम आप लोगों ने गैस कर लिया होगा कि वो कौन सा Protected Area है इंडिया का जो जिसको कि मैक्सिमम इंटरनेशनल या नेशनल डेजिग्नेशन मिले हुए हैं। यहाँ दोस्तों डेजिग्नेशन से मेरा मतलब है जो नेशनल पार्क भी है, जो टाइगर रिजर्व भी है, जो बायोस्फीयर रिजर्व भी है, वो एलिफेंट रिजर्व भी है, वो यूनेस्को की national, natural world heritage site भी है और वो इम्पोर्टेंट बर्ड एरिया भी है। तो वो एरिया है दोस्तों, मैं आपका इंतजार ख़त्म कर रहा हूँ, वो है Manas wildlife sanctuary of Assam. केवल यही एक Protected Area है इंडिया का जिसको कि, अ, 6 नेशनल और इंटरनेशनल डेजिग्नेशन मिले हुए हैं। इन पर मैं आता हूँ। First of all the area, uh, Manas wildlife sanctuary is located in state of Assam, that is in north east India, a biodiversity hotspot. Biodiversity hotspot हमारे यहाँ 4 हैं देश में, जिसमें से ये हिमालयन के फुट हिल्स में है और इसके अलावा इंडो बर्मा रीजन का भी ये पार्ट है। और more than three thirty nine thousand hectare इसका एरिया है and it spans Manas river. जो मानस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी नाम रखा गया है, ये मानस रिवर के ऊपर रखा गया है and is bounded to the north by the forest of Bhutan. Manas river के एक तरफ भूटान का एरिया लगता है, भूटान कंट्री का, और साउथ में मानस सेंचुरी है आसाम का एरिया। तो वो कौन-कौन से six national and international designation हैं? यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट, दूसरा नेशनल पार्क, तीसरा tiger reserve, then it is a biosphere reserve, then it is a, it is an elephant reserve and lastly it is an important bird area. More than 450 bird species are found here. And, uh, this area has the highest legal protection and strong legislative framework under the provisions of Indian Wildlife Protection Act, then Indian Forest Act 1927 और Assam Forest Regulation 1891। तो इस कारण से इसको 6 डेजिग्नेशन दिए गए हैं जो कि इंडिया में किसी और प्रोटेक्टेड एरिया को नहीं दिए गए हैं। ये देखिए, ये पैनोरामिक व्यू है, ये मानस री। अब मैं आपको इस मानस के वाइल्ड लाइफ सेंचुरी या नेशनल पार्क के बारे में कुछ बता देता हूँ। ये मानस रिवर है और जो नज़र आ रहे हैं बैकग्राउंड में ये एरिया है आपका भूटान का। ये आपका भूटान कंट्री नज़र आ रहा है। भूटान का it is a portion of a Royal Bhutan National Park of Manas, और बाकी मानस पड़ता है इंडिया में। ये इंडिया का पोर्शन हो गया on southern banks of Manas river. ये this is another panoramic view. और अब मैं बताता हूँ कब कब इनको ये डेजिग्नेशन मिले। जी, जी देखिए, this sanctuary Manas wildlife sanctuary was declared as the first tiger reserve of Assam in 1973 when Project Tiger was launched in country. 1973 में प्रोजेक्ट टाइगर लॉन्च किया गया था। ऑब्जेक्टिव था conservation of tiger species, Royal Bengal tiger की पॉपुलेशन बहुत कम हो गई थी। और 1973 में at that time 9 tiger reserve were announced in India. Manas के अलावा आपका जैसे सुंदरबन था, रणथंबोर था, जिम कॉर्बेट था, पलामू था, बांदीपुर था, मेलघाट महाराष्ट्र का था। तो इस तरह से ये 9 टाइगर रिजर्व उस समय स्थापित हुए थे जिसमें मानस भी एक था। दूसरा, इसको तमगा, तमगा मिला UNESCO natural world heritage site 1988 में।
इसके अपने क्राइटेरिया हैं, यूनेस्को कौन सी site UNESCO world heritage, heritage site declare की जा सकती है, उस पर फिर कभी बात करेंगे। तो ये साइट उस क्राइटेरिया को फुलफिल करती है, that's why it has been designated as UNESCO natural world heritage site. Then it was declared as biosphere reserve in 1989। India में 18 बायोस्फीयर रिजर्व आर देयर। जैसे सबसे पुराना आपका नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व है दक्षिण भारत में, उसके बाद सबसे बड़ा आपका कच्छ डेजर्ट है। तो इस तरह से 18 हैं, उसमें से एक मानस भी है। Then site was declared as national park in 1990। जैसा कि मैंने कहा 106 national parks are there in India. Right, when I am preparing this video in January 2024, तो मानस भी उसमें से एक है 106 नेशनल पार्क्स में से। Then it was declared as elephant reserve in 2003। In India we have 33 elephant reserve और मानस भी उसमें से एक है। And lastly this site is an is also an important bird area. देखिए बर्ड एरिया कौन डिक्लेयर करता है? Bombay natural history society, B N H S Bombay. और इंडिया में इसके अनुसार about 554 important bird area are there, उसमें से मानस भी एक साइट है। तो ये था दोस्तों कौन-कौन से छः इसको डेजिग्नेशन मिले हुए हैं मानस को। तो अब मैं कुछ वाइल्ड लाइफ के बारे में बता देता हूँ। यहाँ पे बंगाल फ्लोरिकन पाया जाता है जो कि क्रिटिकल एंडेंजर्ड बस्टर्ड स्पीसीज है। एक और इंडिया की इंपॉर्टेंट बस्टर्ड स्पीसीज है, वो है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, जिसको गोडावन कहते हैं लोकली, राजस्थान के थार डेजर्ट में मिलता है ये। लेकिन ये जो बस्टर्ड स्पीसीज है ये आपका मेनली तराई के इलाके में मिलता है। ये देखिए, ये इसका रीजन है जहाँ पे ये पाया जाता है। ये आपका तराई इलाका, region of Uttar Pradesh, West Bengal, some portion of Bihar and then Assam. और ये जो ब्लैक कलर है ये आपका मेल है, ये फीमेल है। And mating dance, mating dance of this female male is very attractive. ये नाचता हुआ बहुत अच्छा लगता है। उसके बाद यहाँ एक पाया जाता है वर्ल्ड स्मॉलेस्ट वाइल्ड पिग। इसको ये देखिए स्मॉलेस्ट, इसको कहते हैं पिग्मी हॉग। याद रखिए नाम, इस स्मॉलेस्ट पिग का नाम है pygmy hog. It is also an <coughs> critically endangered mammal. इसका आठ, आठ के जी के करीब वेट होता है मैच्योर मेल पिग्मी हॉग का। और देखिए ये इतना छोटा होता है कि आपके हथेली पे आ जाता है। और लेकिन जहाँ ये पाया जाता है then it that habitat is very It means your habitat management is very good because this species is an indicator of sound management status of grassland habitat. Grassland में पाया जाएगा और वो ग्रास लैंड अगर ये मिलता है तो इसका मतलब ये गंदगी नहीं खाता है और सूअरों की तरह, ये बिल्कुल घास खाता है और वो वहीं पाया जाएगा जहाँ पे हैबिटेट ठीक ठाक कंडीशन में है। And such habitat also use for Indian rhino, swamp deer, wild buffalo, Bengal florican, ये सारे मानस में ये सब पाए जाते हैं क्योंकि हैबिटेट मैनेजमेंट इज गुड। उसके बाद यहाँ पे पाए जाते हैं चार किस्म के आपके hornbills, great hornbill, wreathed hornbill, oriented, oriental pied hornbill and rufous necked hornbill. बहुत सुंदर होते हैं देखने में। और आसाम के बगल में ही है अरुणाचल, वहाँ की जो निशी कम्युनिटी है वो इसकी अपर बीक को, ये ग्रेट हॉर्नबिल या रुफस नेकेड हॉर्नबिल की जो अपर बीक है, चोंच है, उसको ये टोपी के ऊपर हेड गियर में यूज करते हैं और उसको, उसका शिकार भी करते हैं, मीट कंज्यूम करते हैं। तो forest department Arunachal Pradesh has persuaded them to use plastic beaks and not original one. Forest department ने एक मुहिम चलाई है इनको समझाने के लिए कि अगर आप इन्हें मार देंगे तो ये बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगे, विलुप्त हो जाएंगे। तो इनको अब प्लास्टिक कन्विंस किया गया है कि भाई आप प्लास्टिक के ये लगाइए बीक, ताकि आपकी ट्रेडिशन भी बनी रहे और इन हॉर्नबिल का भी बचाव हो सके। और इम्पोर्टेंट बर्ड एनिमल और वही हैं bee eaters, barbets, woodpeckers, parakeets, kingfishers. Varieties हैं इनकी, एक एक नहीं है, कई इसकी lot of varieties of kingfishers, bee eaters, barbets, eagles, woodpeckers और इसके अलावा वाटर बर्ड्स आपके cormorant, egrets, heron, ibis, lapwing, moorhen, ये सारे बहुत वैरायटी में पाए जाते हैं। That's why it is called an important bird area. इसके अलावा एनिमल्स में आपका रॉयल बंगाल टाइगर और एशियन एलिफेंट तो है ही। इसके अलावा one horn rhino, hispid hare, wild buffalo, common leopard, clouded leopard, gaur, swamp deer, capped langur, golden langur, hoolock gibbon और lot of deer like barking deer, hog deer, sambar, chital, ये सब यहाँ पाए जाते हैं। बहुत वैरायटी है और इसी वजह से इसको ये तमगा मिला हुआ है छः छः नेशनल और इंटरनेशनल डेजिग्नेशन का। और फॉरेस्ट टाइप यहाँ की मेन तीन किस्म के हैं, sub Himalayan alluvial, alluvial semi evergreen forest, east Himalayan mixed moist and dry deciduous forest और इसके अलावा ग्रास लैंड।
तो ये था वीडियो दोस्तों मेरा। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपकी थोड़ी जानकारी बढ़ी होगी। अगर आपको पता था तो बहुत अच्छी बात है, नहीं पता था तो आपको ये पता लगा होगा। बहुत इंपॉर्टेंट question है और जो भी competitive exam के कैंडिडेट्स हैं they must know about this question. तो you are requested to like, share and comment on the video. You are but you must also subscribe to this channel as, as it is a free of cost channel. It is a social and noble cause from my side, uh, totally dedicated to the students who are appearing for competitive exams and also for the viewers who, uh, are interested in environment, biodiversity, forestry and wildlife. तो best wishes to the viewers who are appearing for the exam. चलता हूँ, नमस्कार।